इसलिए इंडिया का परफॉण बहुत आच्छा रहेगा अज मंत्री कोशल की सोर ने आज सुझाओ पेटिका लांच किया यहां पर जनता जो है अपना सुझाओ पत्र के माधम से पेटिका में डाल सकती है उसके बाद जो है वह बीबी आईपी के स्थाउस पर इस पेटिका क सुभारम किया उन्होंने और उसके बाद उन्होंने मोधी सरकार के 10 साल के कारेखाल के बख्रूवियों को गिनाया और साती यह भी कहा कि मोधी सरकार ने 10 साल में जो किया है वह काम सीदे जन्मानस तक पहुंचा है और कौशल की सोर मोहनलाल गंज से भारती जनता पार्टी जन जन तक अपनी बात को पहुंचाएगी और सुझाओं मांगेगी और उसके बाद जो है उस सुझाओं के आधार पर संकल्प पत्र अपना लौंच करेगी कौशल की सोर ने अपने अपने लोकसभा छेत्र में जगां जगां पर दो LED बैन भी चलाई है यह LED बैन हर विधा को कवर करेगी इस तरह से भरती जनता पार्टी जो है आगामी लोग तबाचुनाओं खुले कर अपनी तयारियां जो है पूरी तरह से कर ली है और LED बैन के जरीए वो जनता तक पहुंचने का कार कर रही है प्रफॉमेंस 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 इस वक्त मतलब 2014 से 2019 से भी 2024 में बहुत बड़ा श्रॉंग रहेगा कि आप लोग जानते हैं कि मतलब 2014 में नरेन मुदीजी की नेत्रोद में 282 सिटे मिली थी बीजेपी को 2019 में 303 सिटे मिली थी अभी ये पांच सालों में बहुत बड़ा का काम हुआ है और महिला अलेक्षेन बील हूँ 370 अर्टिकल हटाने का विशे हूँ या 10% अलेक्षेन EWS को हूँ या कि किसानों के बारे में भी बहुत सारे निरने हुए है इसलिए इंडिये का परफॉंट बहुत अच्छा रहेगा और इस वक्ते 400 पाल जो का इंडिये है ये पाल करेगी और बीजेपी को जिस साब ने बताया उसी तरफ पीन सो सत्तर से ज्यादा से ज्यादा से बीजेपी को कमिलेगी उत्तर पदेश में जैन चोधरी हमारे साथ आए इंडिये में आये हैं और कॉंग्रेश की हलर यहां बहुत बड़ी बुपूरी है तो सपा और कॉंग्रेश के आलाइंस में इतनी ताकत बिल्कुल नहीं है और इसलिए मुझे लगता है कि सपा बसबा का आलाइंस ताह इसलिए तो 15 सिटी चुनकर आई जूनकी लेकिन अभी बसबा भी उनके साथ नहीं है तो कॉंग्रेश का जनादर बूरा ठूटता जा रहा है आसिप खान, निवच्पोनेशन, लखनूर